नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ हमारा हेल्थ सेगमेंट सेहतनामा। आज हम बात करेंगे liver damage के कारणों के बारे में। liver हमारे शरीर में सबसे अहम अंग होता है जो कई तरीके से हमें हेल्दी रखने में मददगार होता है। ये हमारे शरीर में कई महत्वपूर्ण कार्य करता है, जिसमें पाचन और मेटाबॉलिज्म को बेहतर बनाने के साथ-साथ शरीर में मौजूदा टॉक्सिन को भी बाहर निकालने में ये शामिल है। ऐसे में ये कहना गलत है कि स्वस्थ शरीर के लिए liver बेहद जरूरी है। हालांकि इन दिनों तेजी से बदल रही हमारी लाइफस्टाइल और गलत खान-पीन की वजह से हमारा liver खराब होने लगता है। अगर समय रहते liver disease की पहचान ना की जाए तो ये आगे चलकर liver फेलियर की वजह भी बन सकता है। liver खराब होने पर हमारे शरीर में कुछ लक्षण नजर आने लगते हैं, जिन्हें पहचानना आपके लिए बेहद जरूरी होगा समय रहते ही। ऐसे में आज हम आपको ऐसे कुछ लक्षणों के बारे में बताएंगे जो liver खराब होने से पहले ही आपको संकेतों के बारे में बता दें। पैरों में सूजन। chronic liver disease होने पर आपके पैरों में तरल पदार्थ जमा हो सकता है, जिसमें पैर सूजने लगते हैं। पोर्टल वेन्स में दबाव पड़ने के कारण पैरों में तरल पदार्थ ओडेमा जमा हो सकता है। इसके साथ ही उल्टी में खून आ सकता है, जिसकी वजह से liver में दिक्कत हो सकती है। इसके साथ ही फूड पाइप और पेट में वेरिकोस वेन में ब्लीडिंग, उल्टी या मल में खून का सबसे आम कारण हो सकता है। इसके साथ ही त्वचा में खुजली। liver की बीमारी के सामान्य लक्षणों में से एक है त्वचा में खुजली होना। अगर आपकी त्वचा में खुजली हो तो समझ जाइए कि आपको ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस का संकेत हो सकता है। ये बिल डक्ट में पथरी या बिल डक्ट और पैनक्रियास हेड के कैंसर के कारण भी हो सकता है। पेट में सूजन क्रॉनिक liver disease के शुरुआती लक्षणों के पेट की सूजन भी शामिल है। इसमें पेट में तरल पदार्थ जमा हो जाते हैं, जिसमें पेट में फैलाव हो सकता है। इसके साथ ही नींद में गड़बड़ी होना। इसके साथ ही टॉक्सिन जमा होने की वजह से आपकी नींद के पैटर्न में गड़बड़ी हो सकती है। liver के मरीज अक्सर नींद में डिस्टर्बेंस, दिन में नींद आने की शिकायत भी करते रहते हैं। अगर आपके साथ भी ये ज्यादा प्रॉब्लम्स हो रही हैं तो एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लीजिए। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी हेल्थ टिप्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।